हेलो दोस्तों, general science question के इस वीडियो में आपका welcome है। तो आज डिस्कस किए जाएंगे सेलेक्टेड general science के क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले नेक्स्ट एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि सभी सेलेक्टेड क्वेश्चन हैं और प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर पूछे जा चुके हैं और नेक्स्ट एग्जाम में डेफिनेटली आपको देखने को मिलेंगे। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ और डेली general science के क्वेश्चन प्राप्त करने के लिए study read out channel को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, अदरक का खाने योग्य भाग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, प्रकंद जो भाग होता है वह अदरक का खाने योग्य भाग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में मलेरिया परजीवी की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी चार्ल्स लेवरोन थे, जिन्होंने खोज की थी मलेरिया परजीवी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलर कोशिका पाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए स्पंज में पाई जाती है, कोलर कोशिकाएं स्पंज में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विनाम पद्धति किसने प्रतिपादित की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, जो कैरोलस लीनियस ने प्रतिपादित की थी द्विनाम पद्धति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पांच जगत पांच जगत वर्गीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोफाइटा मादा जननांग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से आर्किगोनियम में पाए जाते हैं बायोफाइटा मादा जननांग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु विज्ञान के जनक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से अरस्तु है जंतु विज्ञान के जनक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन शब्द प्रतिपादित किया था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी फुंक ने प्रतिपादित किया था विटामिन शब्द का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the काशियोरिक जो कोर है वह है प्रोटीन की कमी से होने वाला रोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घाव को बढ़ने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जो विटामिन सी होता है, मतलब जो सी विटामिन होता है, जो कि आपको खट्टी चीज़ें जैसे कि नींबू और अंगूर और संतरे से प्राप्त होता है, वह घाव को बढ़ने में सहायक विटामिन कहलाता है। नेक्स्ट है, लार में पाया जाने वाला एंजाइम है। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B ptyalin enzyme पाया जाता है, जो कि लार में पाया जाने वाला एंजाइम है। नेक्स्ट है, दूध का स्कंदन होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी रेनिन द्वारा होता है, दूध का स्कंदन रेनिन द्वारा होता है। नेक्स्ट है, रुधिर स्कंदन हेतु आवश्यक विटामिन है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर द, जो विटामिन के है वह रुधिर के स्कंदन के लिए आवश्यक विटामिन है। नेक्स्ट है, पेलाग्र रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से नियासिन जो विटामिन है उसकी कमी से होता है पेलाग्र रोग। नेक्स्ट है, कॉपर की कमी से होने वाला रोग है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, जो एनीमिया रोग है वह हो जाता है कॉपर की कमी से। नेक्स्ट है, सबसे सरल हरे पादप है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से शैवाल होते हैं सबसे सरल हरे पादप। नेक्स्ट है, हरे शैवाल कोशिका में पायरीनाइड संबंधित होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है स्टार्च के निर्माण से संबंधित होता है पायरीनाइड, जो कि हरे शैवाल कोशिका में पाया जाता है। नेक्स्ट है, स्पाइग्रो स्पाइरोगायरा की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर है सेलुलोज की बनी होती है स्पाइरोगायरा की कोशिका भित्ति। नेक्स्ट है, बायोफाइट्स और टेरि टेरिडोफाइट्स में भिन्न होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, जो वेस्कुलर ऊतक की अनुपस्थिति में होते हैं बायोफाइटा और टेरिडोफाइट्स में। नेक्स्ट है, टेरिडोफाइट्स का लक्षण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, उपरोक्त तो सभी लक्षण होते हैं टेरिडोफाइट्स में, मतलब संवहन ऊतक की उपस्थिति, पुष्प की अनुपस्थिति, फल की अनुपस्थिति, ये सभी कारक है टेरिडोफाइट्स में। नेक्स्ट है, किस वर्ग के सदस्यों की वर्तमान में पृथ्वी पर अधिकता पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, angiosperm जो कि सदस्य है उनकी सबसे ज़्यादा अधिकता पाई जाती है पृथ्वी पर वर्तमान समय में। नेक्स्ट है, वायु श्वसन द्वारा ग्लूकोज की ऊर्जा कैसे मुक्त होती है? इस प्रक्रिया की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, क्रेब्स ने सबसे पहले खोज की थी ग्लूकोज के द्वारा कैसे ऊर्जा की मुक्ति होती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन नाइट्रोजन को पोषक तत्व के रूप में वृद्धि के लिए प्रयोग करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, स्पाइरोगायरा का यूज किया जाता है नाइट्रोजन को पोषक तत्व के रूप में वृद्धि के लिए। नेक्स्ट है, कौन नाइट्रोजन स्तरीकरण में सहायक नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से जो ओसिलेटोरिया है वह नाइट्रोजन स्थिरीकरण में सहायक नहीं है। नेक्स्ट है, टाइकोसिस्ट किसमें पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से पैरामीशियम में पाई जाती है ट्राइकोसिस्ट। नेक्स्ट है, यदि सभी तालाब नष्ट हो जाए तो कौन सा जीव नष्ट हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the, जो प्लाज्मोडियम जीव है वह नष्ट हो जाएगा अगर सभी तालाबों को नष्ट कर दिया जाए। नेक्स्ट है, राइजोपस में पोषण की विधि है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर से मृतोपजीवी जो कि एक विधि है वह है राइजोपस की पोषण विधि। नेक्स्ट है, सिस्टेमा नेचुरी नामक पुस्तक के लेखक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर the Linnaeus है सिस्टेमा नेचुरी नामक पुस्तक के लेखक। नेक्स्ट है, साइनोबैक्टीरिया है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ब, एक शैवाल जिसमें नील हरित वर्णक पाए जाते हैं उसे साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। नेक्स्ट है, प्रोटीन की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B Ernest Rutherford ने की थी प्रोटीन की खोज। तो दोस्तों आज का ये general science question का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से बताइए, और अभी तक study read out चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले प्राप्त कर सकें। और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कर दीजिए ताकि आपके दोस्त लोग भी इस वीडियो को देख सकें। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। Thank you दोस्तों।